सबी विद्याच्थियों को day night classes के तरफ से नमस्कार तो हम इडवर्फ की definition में आपको बताई थी अब हम इडवर्फ की कुछ वीडियो जरूर देखिएगा और जो फाउंडेशन क्लास उसको जरूर देखिएगा वीडियो को शेयर करिएगा ताकि उत्साह हमारा बना रहे ताकि हम जो पढ़ा रहे हैं उसको अच्छे तरह से हम चलिए हम समझेंगे उदानों के मार्दम से देखिए क्या है सब में हमने आपको बताने कि गलती जो है वो एडवर्व की ही है अब आपको बताना है कहां पर गलती है पहला वाकि दिया है एडवर्व की गलती है बताईए कहां पर गलती है मिस्टेक कहां पर है इरर कहां पर है spot the error I was in Delhi last month I never met him किस पार्ट में error है ABC कर दे रहे हैं और D no no error या ऐसा है D no error रवाला है बताईए 15 सेकंड 30 सेकंड टाइम लीजे देखे इस वाकि में क्या है इस वाकि में हमने आपको बताया भी हो दारों कि यद्दा भी मैं दिली में था फिर भी मैं उससे नहीं मिला आप हमने बताया D no and I do not के स्थान पर आप नेवर का प्रियोग नहीं करेंगे तो यहाँ क्या होगा I did not meet him क्या होगा यद्धे भी हम दिल्ली में थे फिर भी हम उससे नहीं मिले फिर भी हम उससे कभी नहीं मिले ये सेंस वाके के साथ सही नहीं है निवर में एक हैबिट होती है आलवेज में एक हैबिट होती है तो ये निवर और आलवेज का प्रयोग उसी habit के अंतरगत करते हैं ये did not ये do not tense में उनका प्रयोग इस तरह से नहीं करेंगे कि मैं दिल्ली में था मैं उससे कभी नहीं नहीं मैं दिल्ली में था फिर भी मैं उससे नहीं मिला ये वाक्य में सही यूज है ठीक तो never के स्थान पर क्या लगाएंगे डिट नाट मीट लगाएंगे चलिए दूसरा वाक के हैं दूसरे वाक में इरर बताईए सिकेंड नमर में कहां पर इरर है मैं फूली के स्थान पर क्या होना चाहिए एक को जिन जीवन के दुरभाग के सहने चाहिए कैसे मैं फूली होना चाहिए मैं फूली मतलब शक्ति थाली रूप से या की प्रुसत्य के रूप में मतलब शक्ति साली रूप से द्रणता के साथ तो अब क्या है फेस करना चाहिए कैसे कैसे ये एड़वर उफ मैनर है how अब पूछेंगे कैसे face करना चाहिए तो क्या होगा manfully हो जाएगा हिम्मत के साथ इसे आप कहे होगे है manfully हो जाएगा man का अगर पूछा जाए adverb क्या होगा तो manly नहीं होगा man का adverb होगा manfully क्या होगा manfully important है दे दिया सकता है और fast है fast fast का adverb fastly नहीं होगा fast का adverb fast ही रहेगा ठीक जैसे he वह तेजी से दौड़ा तो कैसे दौड़ा तेजी से तो he ran fast होगा fastly नहीं होना इसी तरह man का हमने आपको बताया man का adverb होगा manfully होगा तीसरा बाक्य देखिए इसका इरर बताईए when I got home I was too exhausted जब मैं घर पहुचा तो मैं बहुत ज़्यादा क्या था ठाका हुआ था इरर इरर बतानी है इरर यहां बढ़े to exhausted है ना तो इसके साथ आपको प्रयोग करना है आपको मच का प्रयोग करेंगे मच का प्रयोग आपको करना है चलिए कुछ आप और इरर बताएंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में अभी हम इतनी इरर बता रहें आप फाइंड आउट करिएगा और बताईएगा किसकी एड़वर में कहां पर रहे है चलिए फिर मिलते हैं कुछ और ही अच्छे उधानलक साथ नेक्स्ट वीडियो में